हेलो नमस्कार, इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन कर रहे होंगे। गाइज, काफ़ी सारे हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं वो पूछ रहे थे कि RBI Office Attendant के लिए Current Affairs कहाँ से पढ़ा जाए। लास्ट के दोस्तों पंद्रह से बीस दिन बचे हुए हैं, नौ और दस अप्रैल को आपका एग्जामिनेशन है। तो इन लास्ट के पंद्रह से बीस दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा Current Affairs कहाँ से पढ़ लिया जाए और रिवीजन कहाँ से कर लिया जाए, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में दोस्तों डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी कैंडिडेट्स चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो शुरू किया जाए। सबसे पहले तो जो बैंक की एग्जामिनेशन होती है दोस्तों, तो वहाँ पर Last 6 मंथ का Current Affairs दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो Last 6 मंथ का यानी कि आपका जो एग्जामिनेशन है दोस्तों नौ और दस अप्रैल को कंडक्ट हो रहा है, टेंटेटिव डेट यही है। और यहाँ पर आपका जो Last 6 मंथ बनते हैं दोस्तों, मार्च, फरवरी, जनवरी, दिसंबर, नवंबर और अक्टूबर, ये Last 6 मंथ आपके बनते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो गाइज इन सभी की जो PDF है वो आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगी, आप वहां पर क्लिक करके इजीली देखिए दोस्तों, PDF डाउनलोड करके एक बार उन PDF को पढ़िए। और दोस्तों यहाँ पर आप दिसंबर, नवंबर और अक्टूबर की PDF दोस्तों एक बार पढ़ लीजिएगा, इनके वीडियो देखने की आपको ज़रूरत नहीं है। और ये जो मार्च, फरवरी और जनवरी है दोस्तों, इन तीन मंथ्स के आपको वीडियो देखने ज़रूरी है। यानी कि जो वीकली एमसीक्यू है दोस्तों, जो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ, जो वीकली एमसीक्यू है दोस्तों वो इन तीन मंथ के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे। तो कुछ ज़्यादा वीडियो है नहीं दोस्तों, एक मंथ के चार वीडियो हैं, तो यानी कि टोटल वीडियो हो गए दोस्तों बारह। तो बारह वीडियोस आपको देखने हैं वीकली एमसीक्यू के, ताकि दोस्तों आपका अच्छे से Current Affairs जो है वो आपको याद हो जाए। तो उन सभी का दोस्तों जो वीडियो का लिंक है दोस्तों वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। और अदरवाइज़ आप अगर देखना चाहें कि यूट्यूब पे कैसे सर्च करेंगे तो एक बार यूट्यूब की स्क्रीन पे चलते हैं। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं अपने यूट्यूब की स्क्रीन पे और आपको यहाँ पर सिंपली टाइप करना है Current Affairs Adda247 करके वीकली करना है दोस्तों, वीकली। और उसके बाद आपको 2021 यानी कि आपको जनवरी से लगा करके मार्च तक का जो वीकली जो वीडियो आ जाते आते हैं दोस्तों वही आपको देखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये टाइप करना है। ये टाइप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक प्लेलिस्ट दिखेगी। यही प्लेलिस्ट दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस PDF पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो मेरे पास दोस्तों यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि सात से तेरह मार्च का जो वीकली एमसीक्यू है, उसके बाद फरवरी में अट्ठाईस फरवरी से छः मार्च तक का, ऐसे करके दोस्तों यहाँ पर इसमें सभी आपको वीडियोस मिल जाएंगे जनवरी से लगा करके मार्च तक के जितने भी वीकली एमसीक्यूज़ हैं। गाइज ज़्यादा यहाँ पर आपको टाइम नहीं लगने वाला है, बारह वीडियोज़ है टोटल, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर जो वीडियो वो भी ओनली फॉर 45 मिनट्स आप एवरेज मान सकते हैं कि 45 मिनट्स में आपका ये जो वीकली एमसीक्यू का एक वीडियो आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसको आप आराम से दोस्तों देखिएगा, सर काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं दोस्तों, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, ठीक है। ये रही वीकली एमसीक्यू की बात दोस्तों। अगर ये वीकली एमसीक्यू आपने पढ़ लिए तो आपका एग्जामिनेशन डेफिनेटली जीए में तो दोस्तों आप नहीं अटकने वाले, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं स्टैटिक जीके के बारे में कि स्टैटिक जीके कहाँ से पढ़ना है। तो गाइज सर ने ऑलरेडी वीडियो बना दिए हैं स्टैटिक जीके को लेकर के। स्टैटिक जीके में दोस्तों बेसिकली क्या होता है कि कॉन्स्टिट्यूएंसी हो गई, मिनिस्टर की कॉन्स्टिट्यूएंसी, ठीक है, और जो अपना सीएम हो गए, अपने गवर्नर हो गए, उसके बाद जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं, जो नेशनल पार्क्स हैं वो हो गए। तो गाइज़ ये सभी आपको मिल जाएंगे और इन सभी की जो PDF है दोस्तों वो मैं आपको Telegram Channel पर प्रोवाइड करवा दूंगा। तो गाइज़ एक बार Telegram Channel से ज़रूर जुड़िएगा, काफ़ी आपको मदद मिलेगी, ठीक है। और अगर आप इंडिविजुअली सर के वीडियोस देखना चाहें तो आप लगा सकते हैं दोस्तों स्टैटिक जीके करके, और सर का नाम है आशीष गौतम, तो आशीष गौतम आशीष गौतम सर डाल के और अड्डा 247 डाल दीजिएगा। और जो आपको टॉपिक पढ़ना है, जैसे कि पढ़ना है आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आगे डाल के यूट्यूब पे सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपको काफ़ी दोस्तों हेल्प मिलेगी इस चीज़ से, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा ओवरऑल सेशन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, और Telegram Channel से दोस्तों ज़रूर जुड़िएगा ताकि आपको बहुत हेल्प मिले। आज के वीडियो में दोस्तों सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, have a nice day.